फार्मिंग के सफ़र में चलते चलते हम आ चुके हैं उत्तर प्रदेश और उत्तर प्रदेश में एक और पड़ाव पर आ करके रुके हैं। ये पड़ाव एक बहुत ही खूबसूरत गांव में है, बहुत अच्छा एक खूबसूरत शेड है। उस शेड के अंदर बहुत सारी बकरियां हैं और जो बकरी है उनके ऑनर भी यहाँ पर मौजूद हैं। तो सबसे पहले मैं उनसे परिचय करवाता हूँ। क्या नाम हुआ सर आपका?
जी सर अवनीश मौर्य हुआ सर जी और हमारा पता हुआ हांडिया और ब्लॉक धनुपुर पोस्ट बीरापुर इलाहाबाद।
जी, और बता दूं कि यहाँ मुझे पहुँचाने वाले इस गंतव्य स्थान पर मैं आया हूँ एक शख्स की वजह से जिसका परिचय आपको हो चुका है, और वो शख्स हैं संजय जी, जिनका वीडियो आप पहले देख चुके हैं। तो बहुत बहुत स्वागत है सर आपका भी।
जी सर, आपका भी स्वागत है जो हमको साथ लेकर यहाँ आए हैं।
जी, ये मित्र हैं आपके?
जी जी, इन्हीं के गांव में हम कई वर्षों से पढ़ाने आते हैं, उनके संपर्क में हमारे हैं काफ़ी वर्षों से।
अच्छा जी। संजय जी शिक्षक थे, शिक्षक के साथ साथ ज़िंदगी में और एक बैकअप प्लान इनको चाहिए हुआ था, एक पाइपलाइन बिछाना चाहते थे, GOAT FARMING का उन्होंने बिछा ली है और सालों से कर रहे हैं, बहुत अच्छे से कर रहे हैं। सुधीर सर भी आए हुए हैं उत्तर प्रदेश, इनके साथ कुछ आगे के प्लान्स हैं और एक घोषणा है जिसको मैं चाहता हूं कि वीडियो के शुरुआत में ही आपको बता दूं कि सुधीर सर आए हैं और संजय जी जो है यहाँ पर 24 अप्रैल को सुधीर सर के तत्वाधान में, यानी कि सुधीर सर ट्रेनिंग देंगे और यहाँ पर हांडिया तहसील में ही आपको प्रशिक्षण शिविर चलने जा रहा है 24 अप्रैल से, जिसकी जानकारी आप फ़ोन पर भी ले सकते हैं डिटेल, और डिस्क्रिप्शन में भी आपको नंबर मिल जाएगा और सारी डिटेल्स मिल जाएंगे। तो चलिए वीडियो हम शुरू करते हैं। तो सर, क्या आपने GOAT FARMING खोला और इनको आपने उकसाया?
जी सर, हमसे जुड़े रहें।
अच्छा अच्छा
पहले हम जब सुधीर सर से ट्रेनिंग लेके शुरू किए तो यहाँ हम पढ़ाने आते थे, तो सर हम ये हमसे जुड़े रहे।
जी, हाँ। जी।
इसी बीच इनको भी उत्साह हुआ और फार्मिंग का काम।
तो आप तो सर ट्रेनिंग लेके शुरू किए थे, लेकिन ये विदाउट ट्रेनिंग शुरू किया आपने,
हाँ सर मैं बिना विदाउट ट्रेनिंग का हूँ लेकिन अब ये जो भी दिक्कत आता है ये सर को याद कर लेता हूँ।
तो, तो बहुत बढ़िया है कि पैसे आपने बचा लिए।
हाँ। अब थोड़ा
आपको मिल गए एक गुरु मुफ्त में ही मिल गए।
हाँ।
और यही देखिए असल चीज़ है कि किसानी जो है ना ऐसे ही आगे जा सकती है कि हम जो सीखें अपने समाज में, अपने अगल बगल उस चीज़ को फैलाएं। ठीक है, सुधीर सर दुनिया बहुत लंबी है, उनकी कोशिश रहती है कि हर जगह पहुंचे, हर जगह, लेकिन एक सुधीर सर कितने लोगों को शिक्षा देंगे, कितने लोगों को प्रशिक्षित करेंगे। तो वो जो चेतना है, वो जो शिक्षा है, आप हर इंसान, हर किसान जब तक आगे नहीं पहुंचाएगा, हमारा देश, हमारा सूबा, हमारा राज्य का विकास नहीं हो सकता। और इस चीज़ के लिए संजय जी को स्पेशल thanks sir, ये बहुत अच्छा काम किया।
जी सर, आपको भी धन्यवाद सर।
तो ये बताएं कि कब ये शुरुआत हुई,
ये सर हम अगले साल अप्रैल में शुरू किए थे। तो अभी समझ लीजिए कि एक हाँ दो हज़ार इक्कीस।
यानी कि 2021 में, यानी कि पूरा एक साल हो गया।
हाँ अभी एक साल में एक एक महीना बाकी भी है ना सर अभी।
जी।
हाँ।
और बस हमारे दर्शक ये उत्सुकता, जैसे मैं कहता हूं कि कब शुरू हुआ, तो दर्शक जो है ये जानना चाहते हैं कि कैसे शुरू हुआ, कितना में शुरू हुआ, कितनी बकरियों से शुरू हुआ, तो ये थोड़ा ब्रीफ में बता दीजिए कि कैसे यात्रा शुरू हुई?
सर हम तो शुरुआत ऐसा ही पहले फार्म बनवाए आके पहले मैं गुजरात हाँ पहले मैं गुजरात में रहता था तो ये सर
पहले फार्म बनवा लिया जी। और ये फार्म आप दोस्तों देख रहे होंगे, ड्रोन शॉट्स काफ़ी अच्छा है, काफ़ी बड़ा है और सुंदर भी है। मतलब एक बकरी फार्म का जैसा फार्म होता है वैसा इन्होंने अपना ईंट पत्थर और कंक्रीट से बनवा लिया। तो इसमें कुल खर्चा कितना आया था?
ये खर्चा लगभग सर जी वही चार पाँच लाख तक आया।
पाँच लाख। लेकिन सर डर नहीं लगा कि पाँच लाख मैंने लगा दिया और बकरी फार्म नहीं चला तो?
नहीं नहीं ये सर हमको बताते रहे ना कि डरना नहीं है कम से कम एक एक दो हाँ एक दो साल भाई ये फार्म पे मतलब पैसा नहीं आएगा अगर इतना है तो फिर खोलिए।
अच्छा, वहां से था, वहां से आपको हिम्मत मिल रही थी जी। अच्छा, चलिए,
तो हमको भी एक मतलब बहुत वो लालच था।
मतलब ताल ठोक के मैदान में उतर गए हैं आप।
हाँ
चलिए, तब तो बहुत बढ़िया, और कॉन्फिडेंस को मैं दाद देता हूँ। और फर्म बनने के बाद आपकी बकरियां कितनी आई?
बकरिया सर शुरुआत में हमने दस लाए थे ऐसे गांव से ही लाए।
दस लाए थे, क्रॉस ब्रीड ब्लैक बंगाल।
हाँ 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 ऐसे ही सब लाया हूँ। अभी मैं वो एकदम प्योर बीट पे नहीं गया हूँ।
लेकिन अभी तो तीस चालीस बकरियां हैं यहाँ पे।
तो ये सब ऐसे धीरे धीरे बढ़ते गई हैं एक एक दो दो करके लाया।
अच्छा, बढ़ते गई, प्रोडक्शन से बढ़ी हैं, खरीदा बीच में कोई भी नहीं।
हाँ प्रोडक्ट नहीं बीच में कोई नहीं खरीदा है।
अच्छा।
और दो चार बकरी खरीदा भी है बाकी सब प्रोडक्शन से ये सब जो हैं ये सब अभी ये सब प्रोडक्शन ही है।
प्रोडक्शन। जी। तो अभी कुल संख्या कितनी है?
कुल संख्या ये है पैंतालीस।
पैंतालीस बकरियां हो गई।
हाँ पैंतालीस हो गई सर जी।
अच्छा, इस बीच में कोई बिक्री वगैरह भी अभी?
बीच में ऐसे तीन चार तीन चार बेचा था हाँ तीन चार बेचा बस हाँ बाकी और कोई नहीं।
अभी तो जस्ट एक साल हुआ, तीन चार बेचा था यहाँ पे। अच्छा अच्छा, तो ये बताइए सर कि इसमें आपकी ब्लैक बंगाल और कुछ यहाँ पे मुझे सिरोही भी दिख रही है क्या?
हम्म। हाँ सिरोही का क्रॉस है सब क्रॉस।
जी, मतलब वही क्रॉस में।
हाँ मिक्स है।
और ब्लैक बंगाल भी तो यहाँ पे अब क्रॉस ब्रीड ही देखने को मिलता है, ओरिजिनल ब्लैक बंगाल तो देखने को मिलता नहीं है।
हाँ हाँ प्योर हाँ प्योर नहीं है। जी सर जी सर।
अच्छा, तो एक साल के दरमियान में क्या-क्या समस्याएं हुई और संजय जी ने किस तरह मदद किया आपने?
सर जी समस्याएं यही होती हैं जैसे बारिश आ गया तो इनको कीड़ा वगैरह ये सब तो ये सर जी बताते रहे ये दवा छिड़काव करो अंदर हाँ ये चीज़ खिलाओ ये दवा इनको पिलाओ तो ये रोक रुक जाएगा तो ऐसे हमने किया।
हम्म। अच्छा अच्छा जी।
ये सबसे थोड़ा अभी हमको राहत मिलते गया तो यही सर को हम पकड़े रहे।
अच्छा, हम पकड़ के रखिएगा।
हाँ हाँ।
अभी तो सर यहाँ पर प्रशिक्षण शिविर भी लगाने जा रहे हैं।
क्या हमको अभी जानकारी है था नहीं तो जो कुछ होता था तो फ़ोन पे बात हो जाता था।
हम्म।
ये सर नज़दीक में अगर यहाँ स्कूल में रहते थे तो यहीं से आ जाते थे।
और संजय जी, इनको हालांकि बाकायदे सुधीर सर के मार्गदर्शन में इनको प्रशिक्षण करवा दीजिए, क्योंकि इनकी अच्छी खासी इन्वेस्टमेंट है।
जी जी।
और ये तो मानते हैं कि आप तो करते ही हैं, लेकिन एक सुधीर सर भी कुछ ज्ञान जो दे के जाएंगे वो एक मंत्र ही मैं मानता हूँ, क्योंकि जिनको भी उन्होंने फूका है तो उनकी फॉर्म वगैरह मैं जाके देखता हूँ वो समृद्धि की ओर है।
जी जी। सुधीर सर की जानकारी से तो हम इनको थोड़ी बहुत जानकारी देते थे। अब सर से ले लेंगे तो और अच्छी जानकारी रहेगी।
जी, क्या बोल रहे हैं?
सुधीर सर से जानकारी ले लेंगे, ट्रेनिंग ले लेंगे और बेहतर हो जाएंगे।
जी।
और जो सर से हमें जानकारी मिलती थी उसकी थोड़ी बहुत जानकारी हम हम ले लेते थे।
हाँ, और उसके बाद आप दो किसानों को बकरी फार्म खुलवाइए। देखिए, हमारा देश अभी भी उत्पादन के मामले में पीछे है भाई। GOAT FARMING एक बहुत अच्छा बिजनेस है, ये कोई मजाक नहीं है। बकरी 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 खाली सुनने में आपको लगता होगा ये जो हमारे लोग बोल देते हैं गरीबों की गाय, लेकिन है गरीबों की गाय भी है, लेकिन आज के परिप्रेक्ष्य में BAKRI PALAN एक बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है। बहुत सारे युवा, बहुत सारे किसान इस ओर जा रहे हैं और कुछ लोग बिना जानकारी के भी आ रहे हैं, कुछ लोग जानकारी लेके आ रहे हैं, लेकिन फर्क भी दिखाई दे रहा है।
तो आप भी अपने तरफ से अगर प्रशिक्षित हैं, आपको नॉलेज है, तो कम से कम दो लोगों को, जैसे इन्होंने कन्विंस किया, अपने आसपास लोगों को कन्विंस कीजिए और फार्मिंग में कराइए। तो ऐसा लग रहा है अभी, महसूस कैसा करते हैं?
नहीं सर, हमको तो बहुत अच्छा लग रहा है।
अच्छा लगता है इन बकरियों के बीच?
हाँ, अच्छा लग रहा है कि हम बाहर जाते हैं घर परिवार छोड़ के, इससे अच्छा अपने घर पे हैं।
अच्छा,
और सुबह शाम इनके सेवा में रहते हैं, ठीक है।
इससे पहले क्या करते थे साल भर पहले?
इससे पहले सर मैं ड्राइवरी करता था।
अच्छा, किस चीज का?
ट्रक का ड्राइवर था मैं।
ट्रक का ड्राइवर थे।
जी सर।
वाह क्या बात है। देखिए ट्रक का ड्राइवर थे। हर आदमी मैं देखता हूं, मैं जब वीडियो बनाता हूं, स्टोरी सुनता हूं, तो मुझे लगता है कि ऐसा नहीं है कि वो BAKRI PALAN के लिए ही पैदा हुए हैं। अब सर शिक्षक थे, इन्होंने फार्मिंग का शुरू किया, बकरी फार्मिंग का, फिर ये भी देखिए ट्रक ड्राइवर थे, इन्होंने भी GOAT FARMING का शुरू किया। तो ऐसा नहीं है हर आदमी, चूंकि जिस कदर महंगाई बढ़ रही है, कहीं ना कहीं आपको भी कुछ साइड में पार्ट टाइम ही करने की ज़रूरत है। इस केस में भी आप एक ये रिस्क ले सकते हैं। और रिस्क क्या है, हर काम में रिस्क है, जानकारी लीजिए तो जो है रिस्क वो थोड़ा कम हो जाएगा। अब रोड पे चल रहे हैं तो वो भी तो रिस्क ही है ना सर। क्या सर, जिंदगी ही हमारी रिस्क है, ये तो फिर धंधा है।
जी जी सर, रोड पर भी तो रिस्क है सर, रिस्क क्या है और बिना रिस्क के आगे बढ़ नहीं पाएंगे, बिना रिस्क के आगे बढ़ नहीं पाएंगे।
<laughs> जी। तो सर ये बताएं कि अब खान पान पे थोड़ा बात कर लेते हैं, हालांकि मुझे भूसी दिख रही है यहाँ पर, और काफ़ी ये जो फार्म है आपके खेतों के बीच में है, तो यहाँ पर क्या ये स्टॉल फीड पे ही है कंप्लीट, यानी कि मिक्स है खेत?
हाँ, ये हमारा खेत है। नहीं, थोड़ा चराते हैं इनको।
आप स्टॉल फीड भी और चराई पे भी रखते हैं? थोड़ा चराते हैं।
हाँ, एक दो घंटा इनको अभी छोड़ने का टाइम हुआ था, बारह से ले जाते।
और हरे चारे में चूंकि आपके पास खेत भी है, तो कुछ इन लोगों के लिए कुछ व्यवस्था नहीं किया है?
हाँ, हरे चारे में हम व्यवस्था किए हैं ना सर।
क्या रोपा है?
इनको सर ये बाजरा, ये जो काटने वाली चारा नहीं है हरा, वो खिलाते हैं और सुबह में इनको भूसा खिलाते हैं।
बाजरा जी। तो आप सर ऐसा क्यों नहीं करते हैं कि कुछ नेपियर वगैरह की और बरसीम वगैरह की क्यों नहीं लगाते?
हाँ, बरसीम बोए थे सर, पर अभी बरसीम क्या गर्मी आ गया तभी बरसीम खत्म हो गया।
जी, क्योंकि हरा चारा भी अगर मिक्स करके देते हैं तो बकरियों की जो है वेट गेन और तंदुरुस्ती बहुत अच्छी रहेगी, ये चीज़ होगी।
हाँ, बराबर है इसके लिए। हाँ, इसके लिए तो सर क्या है, हमने वो जब हरा चारा खत्म हो गया तो इनको थोड़ा छोड़ के टहलाना चालू कर दिए और उसमें क्या हमारा कॉस्टिंग भी कम आता है।
जी। अच्छा अच्छा, वाह क्या बात है, यानी कि बहुत कुछ सीखा है आपने उनसे।
जी सर, जी सर। <laughs> सर
<laughs> और ये बताएं सर कि पीपीआर की क्या पोजीशन है वैक्सीनेशन की?
पीपीआर वगैरह तो अभी सर जी हमारे यहाँ कम है, बाकी ये सर बोलते हैं कि चलिए जब वो ऐसा समय
अभी आपकी बकरियों को लगा है कि नहीं?
<clears throat> लगा है सर, एक बार लगा है।
लगा है, लगा है।
हाँ हाँ, तीन महीना पहले पीपीआर का टीका लगा।
और आपसे भी रिक्वेस्ट है सर कि जब आप किसानों से जुड़े हुए हैं तो सुधीर सर से भी बात करें, सोनू नाथ से भी बात करें, और एक टीम है उनकी जो कि पूरे देश भर में जहां जहां भी वैक्सीन, अभी अनाउंसमेंट भी उनका आया था पीपीआर के वैक्सीन के बारे में कि जिनको ज़रूरत हो उनको कॉल करें, व्हाट्सअप करें, कॉल मत करें।
जी सर,
कॉल तो आप भी साथ रहे थे तो देखे हैं, हाँ, हर एक मिनट में तीन बार टुन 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 बजते रहता है, वो भी परेशान हो जाते हैं, मैं भी पक जाता हूँ, तो व्हाट्सअप करते हैं लोग।
बहुत बहुत सर, फोन रिसीव करना बड़ी मुश्किल है।
तो पीपीआर की वैक्सीन जो है ज़रूरी है, क्योंकि कभी-कभी बहुत बड़ी दुर्घटनाएं उसके कारण हो जा रही हैं। तो उनसे अगर सहयोग मांगेंगे तो जैसे आप लोग किसान हैं तो वैसे किसानों को भी पीपीआर वैक्सीन जब जब उधर इनका टूर बने तो लग जाएगा।
जी सर।
तो अच्छा सर ये बताएं कि अभी बाजार का मार्केटिंग, आपने कुछ सोचा है कि मार्केटिंग इसका कैसे करेंगे? BAKRI PALAN तो आपने शुरू कर दिया, इन्होंने भी शुरू किया है।
जी सर।
हालांकि ये भी गाड़ी में मुझसे बात करते आ रहे थे कि सर इस बार बकरा जो है मेरी सातों की मार्केटिंग हो चुकी है, <laughs> तो बड़ी अच्छी बात है। आपने क्या सोचा है?
बस सर जी यही सोचे हैं कि अगर गोट फार्म से गोट फार्म अगर कांटेक्ट रहेंगे तो बहुत अच्छा है।
जी
बाकी तो मान लीजिए चीक उक को देने में तो कोई फ़ायदा है नहीं, वो तो हम साल भर मेहनत करेंगे वो आधे।
जी जी। सबसे इंपॉर्टेंट आप बात किया कि गोट फार्म से गोट फार्म, किसान से किसान जुड़े रहें।
जी सर।
जुड़े रहेंगे तो इंफॉर्मेशन का आदान प्रदान होगा और इस तरह से ही मार्केटिंग ऑटोमेटिकली होगी।
जी सर।
ये सबसे बड़ा फंडा है कि आदमी एक दूसरे को सहयोग करे और उसके साथ जुड़े रहे तो अचानक वो आपको पता चलेगा, जानकारी होगा और खुद आके लोग ले जाएंगे, है कि नहीं?
जी सर। जी सर। अभी क्या है, अभी सुधीर सर से अब संपर्क भी हो गया, सुधीर सर आ भी गए, अब तो मतलब और अच्छा है कि कम से कम एक बढ़ते जा रहा है हम लोग का प्रोसेस।
जी जी बिल्कुल एकदम चौ
हाँ, जान पहचान।
जी जी। और उत्तर प्रदेश सर हमेशा आना जाना लग रहेगा, मौका मिलेगा तो मैं भी आऊँगा। सुधीर सर तो हमेशा आते जाते रहते हैं, इस बार मैंने उनको पकड़ लिया कि भाई चलिए साथ साथ, क्योंकि सुधीर सर जब जाते हैं तो मैं भी चला जाता हूं कि भाई चलिए आप लोग जैसे लोग हैं उनसे कुछ जानकारी निकाल करके ले आऊँ। तो सर एक चीज़ और बता दें अब अंत में कि ये कितने में बनी हुई है, जो शेड है, जो निर्माण है, ये कितने में है, कितना ज़मीन है आपका?
ये सर हमारा पाँच बिस्सा का एरिया है और पाँच बिस्सा कट्ठा, कट्ठा, पाँच कट्ठा।
पाँच बिस्सा मतलब कट्ठा। यहाँ कट्ठा को बिस्सा बोलते हैं उत्तर प्रदेश में।
हाँ जी सर, जी सर, जी हाँ।
अरे वाह, क्या बात।
और ये मान लीजिए चालीस बाई साठ का है, चालीस मतलब चौड़ा है और साठ लंबा है।
हम्म अच्छा अच्छा जी।
चौबीस स्क्वायर फीट।
चलिए पाँच लाख रुपए आपने खर्च कर दिए और बहुत बढ़िया, आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा स्पेस है। और ये पिलर जो है ढाल करके ऊपर में जो है आपने ये एस्बेस्टस वाली, गर्मी तो पड़ेगी इस बार बहुत, तो ऊपर में मेरे ख्याल से आपको भी कुछ प्रोटेक्शन देना पड़ेगा।
जी सर, इसको बाद में हम सोचे हैं कि अगर कुछ बेनिफिट अब आएगा तो फिर इसके ऊपर छत ढलवाएंगे।
हम्म। जी।
इसके लिए ये पिलर वाला सिस्टम पहले से कर रखे हैं।
अभी बकरियों को का बाहर भेजेंगे अभी चराई के लिए?
हाँ, अभी एक आध घंटे में ये चली जाएंगे।
चली जाएंगी।
जी सर, ये ये दो तीन घंटे रहेंगे फिर वापस चली आएंगे।
अब फिर कब आती हैं वापस? चली आएंगी।
चार बजे के लगभग यहाँ घर पे आ जाएंगे।
चलिए अब चलिए अब वीडियो को विराम देते हैं। तो सर आपका क्या संदेश रहेगा, आपके जैसे ही अगर कोई हमारे युवा या किसान इस वीडियो को देख रहे होंगे तो आप एज अ एक साल का एक्सपीरियंस, आपका अनुभव है BAKRI PALAN के ऊपर, जो एक दिल से आवाज़ आ रही होगी, जो आपका मन कहता होगा कि नहीं ये चीज़ सही है, वो सही बात हमारे दर्शकों को बताइए।
जी। जी सर जी, हम तो ये सोचेंगे कि कहेंगे, सबको कहेंगे कि बिना ट्रेनिंग का कुछ ना करें, या तो अगर जैसे मान लीजिए सर जैसा कोई संपर्की मिले, हाँ, तब तो ये बकरी फार्म करें, नहीं तो क्या इनमें बीमारी सीमारी तो आती रहती है।
कोई मार्गदर्शक रहे, मतलब है, बहुत जरूरत पड़ती है उस चीज़ की।
है, है सर जी।
ट्रेनिंग बहुत ज़रूरी है।
और अभी तो कई कोई कोई ऐसा बीमारी था कि हमको नहीं जानकारी रहता था, लेकिन ये सर आके उनको क्या दवा दे देते थे तो बाद में हमको बताते थे।
हो जाता था।
हाँ, तो ऐसा क्या है, ट्रेनिंग ले लें और उसके बाद में क्या है सर, इसमें टाइम लगता है, तुरंत पैसा नहीं आता है।
<laughs> जी जी जी, क्या बात।
जी सर।
देखिए ये एक चीज़ थी गूढ़ बात जो है इन्होंने आपको सिखाई। और इसी तरह से जो किसान हैं उनके दिल की बात निकलवाने की कोशिश करते हैं और बार बार ये सुनने को मिलता है कि ट्रेनिंग ज़रूरी है, जानकारी ज़रूरी है। हर व्यक्ति के पास संजय जी नहीं होंगे, हर व्यक्ति के पास सुधीर जी नहीं होंगे, लेकिन अगर आपका नॉलेज एक बार आपके पास आ गया दिमाग में तो ज़िंदगी भर आपके साथ चलेगा। तो दोस्तों चलिए, बहुत अच्छा कि आप इस तरह से वीडियो में प्यार देते हैं और बहुत सारे जो हमारे नए दर्शक हैं अगर इस वीडियो को देख रहे होंगे तो आज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उत्तर प्रदेश के दौरे पे हैं और भी जगह जाने हैं, बहुत सारे किसानों का जो है हम कोशिश करेंगे उनका अनुभव आपके सामने आपके पास पहुंचाने का। तो चलिए मिलते हैं बहुत जल्द नए जगह पे नए जानकारी के साथ नए किसान के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।